या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेड संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा नौरात्र के नौवे और आखरी दिन माता सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है मा दुर्गा की नौवी शक्ति देवी सिद्धिदात्री की पूजा करने से भक्तों को सारी सिद्धियां प्राथ होती है देवी सिद्धिदात्री को मा सरस्वती का भी एक रूप माना जाता है क्योंकि माता अपने शोयत वस्त्र और अलंकार से सुसजित अपने भक्तों को महाग्यान और मधुर स्वर से मंत्र मुग्द करती हैं सिद्धिदात्री मा की पूजा के बाद ही अगले दिन विजयादश्मी अर्थात तशेहरा का पर्व मनाय जाता है देवी सिद्धिदात्री का रूप अत्यंत सो में है देवी की चार भुजाई हैं दाई भुजा में माता ने चक्र और गदा धारन किया है और बाई भुजा म माता सद्धिदात्री कमल आसन पर विराजमान रहती हैं मा की सवारी सिंह है मा की आराधना करने वाले इस दिन को CHैत्र नवरात्र में राम नौमी कहा जाता है और शारदिय नवरात्र के अगले दिन अर्थात दस्मे दिन को d Ellen पर राम की विजय के रूप में मनाय जाता है विजय दश्मी का पर्व इस दिन माता सिधिदात्री को नवान प्रसाद नवरस युक्त भोजन नोप्रकार के पुष्प और नोप्रकार के ही फल अरपित करने चाहिए सरव प्रथम कलश की पूजा और उसमें इस्थापित सभी देवी देवताओं का ध्यान करते हैं इसके पर शाद माता के मंत्रों का जाब कर उनकी पूजा किराती है इस दिन कम से कम नोकन्याओं को घर में भोग लगाते हैं नोदुरगाओं में सिध्ध दातरी नवम और अंतिम सरूब हैं और इनकी पूजा से भवक्तों की सभी मनोकामणाय पोण होती हैं इस तरह से की गई पूजा से माता अपने भवक्तों पर तुरंत प्रसंद होती है भक्तों को संसार में धर्म, अर्थ, काम और मूक्ष की प्राप्ती होती है इस दिन भक्तों को अपना सारा ध्यान निर्वान चक्र की और लगाना चाहिए ये चक्र हमारे कपाल के मध में स्थित होता है ऐसा करने से भक्तों को माता सिध्यदात्री की कृपा से उनके निर्वान चक्र में उपस्थित शक्ती स्वता ही प्राप्त हो जाती है देवी दुर्गा के इस अंतिम स्वरूप को नो दुर्गाओं में सबसी स्रेष्ट और मोख्ष प्रदान करने वाला माना जाता है भगवान शिव ने भी इस देवी की क्रपा से ये तमाम सिध्धियां प्राप्त की थी इनकी क्रपा से ही महादेव का आधा शरीर देवी का हुआ था और इसी कारण शिव अर्धन नारिश्वर के नाम से प्रसिद हुए शिव पुराण के अनुसार जब स्रष्ट में रचैता भगवान ब्रम्भाजी ने देखा उन्होंने जिस ब्रम्भाण की रचना की है उसमें विकास की गति नहीं है उन्होंने पाया कि पशुपक्षी और मनुष्ट की संख्या में बढ़हुत्री नहीं हो रही है कहा जाता है प्रजननी स्रष्टी उत्पन करने का संकल्प किया ब्रम्भाजी ने जब इस बारे में भगवान वेश्णू से पूछा तो उन्होंने महादेव की आराधना करने को कहा इसके बाद ब्रम्भाजी ने शक्ति के साथ शिव को संतुष्ट करने के लिए तपस्या की ब्रम्भाजी की तपस्या से परमात्मा शिव संतुष्ट हो अर्धनारिश्ष्वर का रूप धारण कर उनके समीब कहे और अपने शरीर में इस्थित देवी शक्त के अंश को प्रथक कर दिया तब ब्रम्भाजी ने उस परम शक्त के स्तोते की प्रुम्भाजे के स्तुती से प्रिसन्द होकर शक्ति ने अपनी भ्रकुति के मध्य से अपने ही समान कांतिवाली एक अन्य शक्ति की स्रेश्टी की जिसने हिमाले की पूत्री पार्वती रूप में जन्म ले कर महादेव से मिलन किया मा सिधिधात्री को विद्या की देवी मा सरवस्वती का भी स्वरूप माना जाता है नौरात्र में जिन देवियों के अलग-अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है उनमें मा सिधिधात्री को सबसे अधिक महात्वपूर्ण माना गया है इन्हें संपूनता की देवी भी कहा गया है वैसे तो मा सिद्धिदात्री की पूजा कभी भी किरा जकती है लेकिन नौरात्र के नवे दिन को स्रेश्ठ माना गया है इस दिन विदिविधान और पूरी निश्ठा से मा सिध्धिदात्री की पूजा करने वाले भक्तों को सभी सिध्धियां प्राप्त होती है दुनिया में कुछ भी उनके लिए असंभो नहीं है मा की कृपा से साधक में सभी क्षेत्रों में विजे प्राप्त करने के लिए सामर्थ आ जाती है कहा जाता है कि साधारन मनुष्यों के अलावा रिश्य मुनि और देवता भी हर काम में सफलता पाने के लिए मा सिद्धिदात्री की पूजा साधना करते हैं मा सिद्धिदात्री की साधना से लोगों की सभी भौतिक और आध्यात्मिक मनुकामनाई पूर्ण होती हैं इनके कृपा से कठिन से कठिन कारे भी चुटकी में संभव हो जाते हैं हिमाचल के नंदा परवत पर इनका प्रसिध तीर्थ है आडिमा, महिमा, गरिमा, लगिमा, प्राप्ति, प्राकाम में इशुत्व और वशित्व या आठ सिध्धियां होती हैं सच्चे मन से विदिविधान से उपासना, आराधना करने से ये सभी सिध्धियां प्राप्त की जा सकती हैं इन सिध्धियों के बारे में हम आगे चर्चा करेंगे देवी मा के दाहिने तरफ नीचे वाले हाथ में चक्र, उपर वाले हाथ में गदा और बाई तरफ के नीचे वाले हाथ में शंक और उपर वाले हाथ में कमल का पुष्प है सिद्धिदात्री मा का वाहन सिंग है और ये कमल पुष्प पर भी आसीन होती है विदि विधान से नवे दिन देवी सिध्यदात्री की उपासना करने से सिध्यां तो प्राप्त होती ही हैं, साथी साथ लोकिक और पारलोकिक सभी प्रकार की कामनाएं भी पोण होती हैं, मा के चर्णों में शर्णागत होकर निरंतर उपासना करने से, देवी का इस्मरण ध् जाग्रित होता है जिससे सिद्ध रिध की प्राप्ति होती है नौरात्र के नौवे दिन सिद्ध दात्री की पूजा पाठ करने से अपने कार्यों में आ रहे सारे व्योधान समाप्त हो जाते हैं और सभी मनों कामनाएं स्वतापूर्ण हो जाती है नौरात्र में नौ दिन मा पूचा की जाती है मा की महमा को कौन नहीं जानता इनसे जुड़ी हुई कई कथाएं हैं आये जानते हैं मा दुरगा से जुड़ी हुई कुछ प्रमुक कथाओं के बारे में पहली कथा के अनुसार लंका युद्ध में रुम्हा जी ने शीराम से राउण बद के लिए चंड स्री ओर राउण ने भी अमर्ता के लोग में विजय कावना से चंडी पाठ प्रारम किया ये बात इंद्र देव ने पवन देव के माध्यम से शीराम के पास पहुँचाई परामर्ष दिया कि चंडी पाठ यथा संभोपूर्ण होने दिया जाए इधर हवन सामगरी में दुरुष्ट न हो जाए दुरलव नील कमल की विवस्था ततकाल असंभो थी तब भगवान राम को सहज ही स्परण हुआ कि मुझे लोग कमल नयन यानि नवकंच लोचन कहते हैं तो क्यों न संकल पूर्थी है तो एक नेत्र अरपित कर दिया जाए और प्रभूशी राम चैसे ही तूडीर से एक बांट निकाल कर अपना नेत्र निकालने के लिए तयार हुए वैसे ही देवी ने उनका हाथ पकड़ लिया और कहा राम मैं प्रसन हूँ और विजेशी का उन्हें आशिरवाद दिया मानिताओं के अनसार दूसरी कथा इस प्रकार है कि जब रामण संडी का पाठ कर रहे थे और उस पाठ में यग्य कर रहे ब्रामणों की सेवा में ब्रामण बालक का रूप धरकर हनुमान जी भी आ गए निस्वार्थ सेवा देकर ब्रामणों ने हनुमान जी से पर मागने को कहा इस पर हनुमान जी ने विनमरता पूर्वक कहा कि प्रभु आप प्रिसन है तो जिस मंत्र से यग्ग कर रहे हैं उसका एक अक्षर मेरे कहने से बदल दीजे ब्रामण इस तरह से को समझ नहीं सके तथास तो कह दिया और इस तरह मंत में जया देवी भूर्थ हरनी यानि की प्राणियों की पीला हरने वाली और वहां पर का बदलने से भूर्थ करनी का अर्थ हो गया यानि प्राणियों को पीडित करने वाली इससे देवी रुष्ठ हो गई और रावन का सर्वनाश करवा दिया हन्वा जी ने इस लोक में हा की जगे का करवा कर रावन के यग्गी की दिशा ही बदल दी नौरात्र पर्व से जुड़ी एक अन्य कथा के अनुसार देवी दुर्गा ने महिशासुर का वद किया था पौराड़ी कथाओं के अनुसार महिशासुर के एकाग्र ध्यान से बाद्ध होकर देवताओं ने उसे अजिय होने का वरधान दिया उसको वरधान देने के देवता विश्मे के स्थी में आ गए महिशा सुन्ने सूर्य, इंद्र, अग्नी, वायू, चंद्रमा, यम, बरुन और अन्य देवताओं के सभी अधिकार छीन लिए और स्वयम स्वर्ग लोग का मालिक बन वैठा देवताओं को महिशा सुर्ग के प्रकूप से प्रतिवी पर विजरान करना पड़ ला था तब सभी देवताओं ने मिलकर त्रिमूर्ती से विंती की ब्रंभा वेश्नु और शिव ने अपने शरीर की उर्जा से एक आकरती बनाई और सभी देवताओं ने अपनी शक्तियां उस आकरती में डाली और इस प्रकार दुर्गा को शक्ति की रूप में प्रकट गिया दुर्गा की च्छावी बेहद सौम और आकर शकती उनके कई हाथ थे क्योंकि सभी देवताओं ने मिलकर उन्हें शक्ति दी थी इसलिए वो सबसे अधिक शक्तिशाली माने गई मा दुर्गा को शिव का तरशूल मिला विश्नु का चक्र प्रम्भा का कमल वायुदेव से उन्हें नासिका मिले हिमावंत यानि परवतों के राजा हिमाले से कपड़े धनुश और शेर मिला और ऐसे ही एक एक कर शक्तियों से वो दुर्गा बनी और युद्ध के लिए तयार हुई नौ दिन देवी महिशासुर संग्राम हुआ जब दुर्गा यानि देवी ने महिशासुर पर हमला किया और एक एक कर दैत्यों को मारना शुरू किया तब महिशासुर को मारने के लिए उन्हें नौ दिन लगे इसलिए नौरात्र को नौ दिन मनाया जाता है कहते हैं कि हर दिन युद्ध में देवी ने अलग-लग रूप लिया था इसलिए नव दिन नव अलग-लग देवियों की पूझा की जाती है हर दिन को अलग रंग से जोड़तर भी देखा जाता है, इससे जुड़ी अनिक अधायें भी हैं, देवी दुरगा को अश्ट भुजाओं वाली कहा जाता है, कुछ शास्त्रों में दस भुजाओं वाला भी कहा गया है, वास्तु शास्त्र में आठ एहम दिशाएं होती हैं लेकिन कई जगों पर दस कोण या दिशाओं की बात की जाती है इनमें है प्राची यानि पूर्व, प्रतीची यानि पश्चिम, उदीची यानि उत्तर, अवाची यानि दक्षन, इशान अर्थाद नार्थ इस्ट, अग्रिया यानि साउथ इस्ट, नरित्य यानि साउथ वेस्ट, वायू अर्थाद नार्थ वेस्ट, उर्ध, आकाश की और अधरस्त पाताल के ओर कई जगे आठ दिशाएं ही मनी जाती हैं क्योंकि आकाष और पाताल की ओर को दिशा का दर्जा नहीं दिया जाता हिंदु शास्त्तों के अनुसार ऐसा माना गया है कि देवी दुर्गा हर दिशा से अपने भक्तों की रक्षा करती हैं और यही जो इसे अतुल्य शक्ति से जोड़ कर देखा जाता है। ऐसा माना जाता है कि शेर पर सवार होकर दुर्गा मा, दुख और बुराई का अंद करती हैं। दुर्गा पूजा के नाम से भी जाना जाता है। कहा जाता है कि भगवान राम ने मा दुर्गा की पूजा की थी। जिन्हें राम ने मैशा सुर मर्दनी के नाम से ही संबोधित किया था। ये पूजा रावण से युद्ध करने के पूर की गई थी। और इसलिए दशेहरा नौरात्र के अंत में मना है जाता है। जिस दिन रावण का वद हुआ था। राम जी ने दुरगा पूजा के समय 108 नील कमल चड़ाए थे। इसलिए 108 अंक को शुभ माना जाता है। के साथ प्रतिवी की ओर यात्रा करना शुरू करती है। नौरात्र के नौ दिनों में देवी मा के पिभिन स्वरूपों के बारे में हमने बात की। इसके अलावा मा के आउशदिय महत्व और नौरात्र और नौ दुरगा से जुड़ी कुछ अन्य बातों की चर्चा भी की। अगली कड़ी में हम बात करेंगे दशहरा अर्थात विजय दश्मी परव के बारे में इसके अलावा कुछ और बातों की भी चर्चा होगी। देखते रहिए हमारा यूटूब चैनल। यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो